नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज मैं आपके लिए राजस्थान की फेमस डिश ghevar की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हम एकदम हलवाई जैसे बनाएंगे और वो भी घर पर। और तीज आ रही है, सिंझारा आ रहा है और रक्षाबंधन आ रही है। आप इस पर बना सकते हैं इन्हें। बहुत से फेस्टिवल आ रहे हैं और तीज और सिंझारे पर ये खास ghevar बनाए जाते हैं। और साथ में बनाएंगे इसके रबड़ी, यानी कि malai ghevar, जिसे कहते हैं आप rabdi ghevar या फिर malai ghevar भी कहते हैं। और बिना सांचे के बनाएंगे हम इसे। और वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, तो आपको रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए बना लेते हैं ghevar. तो देखिए आज हम malai ghevar बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले उसके लिए मलाई बनाते हैं, यानी कि रबड़ी बना लेते हैं। तो रबड़ी बनाने के लिए मैंने, मैंने यहाँ पर एक लीटर दूध लिया है और फुल क्रीम वाला दूध लिया है। तो इसमें अच्छा सा उबाल आने देते हैं। ये देखिए अब इसमें उबाल भी आ गया है और गैस को मैंने फुल कर रखा था। अब मैं इसको थोड़ा स्लो कर देती हूँ गैस को, तभी आपका दूध जो मंदी मंदी आंच पर पकेगा तो आपकी जो रबड़ी है बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होएगी। और जो साइड में इसमें मलाई लग जाती है ना, आप उसे थोड़ा सा इस तरह से हटाकर दूध में डाल दीजिए, बहुत ही बढ़िया लच्छेदार रबड़ी बनकर तैयार होगी। तो अब इसे क्या करना है, मैं दूसरे गैस पर रखने वाली हूँ क्योंकि हम चाशनी बनाएंगे। तो गैस को थोड़ा सा स्लो करके रख दीजिएगा, तो ये धीरे धीरे अपने आप पकती रहेगी और हमारा आगे का काम भी हो जाएगा। यहाँ देखिए बढ़िया सा इसमें उबाल आ रहा है, अच्छे से ये उबल रही है। तो बस अब क्या करती हूँ मैं, इसे दूसरे गैस पर रखती हूँ और यहाँ पर मैं ले रही हूँ, यहाँ गैस पर मैंने खाली बर्तन लिया है और इसमें डाल रही हूँ मैं एक कप चीनी और एक कप से कम मैं ले रही हूँ पानी और इसे अच्छे से मेल्ट कर लेंगे और इसमें बढ़िया सा उबाल आने देंगे। अब यहाँ देखिए मैंने आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाला है, वीडियो स्किप हो गई है, आप चाहे तो यहाँ पर केसर भी डाल सकते हैं, मैंने इलायची पाउडर डाला है। तो पाँच से छः मिनट लगेगी इसे पकने में। तो यहाँ देखिए बढ़िया से उबाल आ रहा है, चीनी अच्छे से पक चुकी है, यानी कि चीनी पिघल चुकी है। तो अब क्या करेंगे, इसे पकने देते हैं, इसी तरह से उबलने देते हैं। अब यहाँ देखिए तीन से चार मिनट हो गई है इसे पकते हुए। तो इसका तार चेक करेंगे, हमें एक तार की चाशनी चाहिए होगी। यहाँ देखिए हल्की चिपचिपी हमारी चाशनी बनी है, ये देखिए अभी तार नहीं बना है। फिर से मैं इसे चेक करती हूँ थोड़ा सा।
ये देखिए अभी नहीं बना है तार, थोड़ा सा इसे और पकाते हैं। पाँच से छः मिनट लग जाएगी आपकी चाशनी को बनने में। यहाँ देखिए इसे पाँच से छः मिनट हो गई है, तो लास्ट में इसका तार हम चेक कर लेते हैं। तो थोड़ा ठंडा करेंगे चम्मच के पीछे लेकर। अब यहाँ देखिए तार आपको दिख रहा होगा, तार बन चुका है, तो चाशनी तैयार हो गई है। इसे बंद कर देते हैं, उठाकर साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर जो हमारे दूसरे गैस पर रखी हुई थी रबड़ी, उसे देख लेते हैं। यहाँ देखिए कितनी बढ़िया इसमें मलाई आई है और ये धीरे धीरे पक रहा है देखिए, और गाढ़ा भी होने लगा है दूध हमारा। और जो भी इसमें मलाई आ रही है ना साइड में, आप उसे इस तरह से कुरेच कर इस दूध में डाल दीजिए, बहुत बढ़िया लगती है। तो चलिए दूध तो हमारा गाढ़ा हो रहा है, तो यहाँ पर मैं चीनी डाल रही हूँ। यहाँ पर मैं छः चम्मच चीनी डालूंगी। ये जो नॉर्मल वाली चम्मच होती है ना, जो सादा वाली जिससे हम खाना खाते हैं, वही ली है मैंने। तो चलिए इसे बनने में पंद्रह से बीस मिनट लगेगी, मैंने पहले बता दिया है आपको। ये देखिए अब हमारी रबड़ी बनकर तैयार हो चुकी है। मैं चम्मच से दिखा देती हूँ आपको, ये देखिए। और ये ठंडा होने के बाद थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी, तो हमें क्या करना है, इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे और इसे उठाकर फ्रिज में रखेंगे। ठंडा होने के बाद रखिएगा फ्रिज में। तो चलिए ghevar बनाने की तैयारी कर लेते हैं। अब यहाँ ghevar बनाने के लिए मैंने बड़ी परात ली है देखिए, और यहाँ पर एक चौथाई कप घी लिया है और घी मेल्ट नहीं लिया है, इस तरह का चाहिए हमें घी देखिए। और ये जो सादा वाली चम्मच ली है जो घर में हम खाने में इस्तेमाल करते हैं, तो मैं आपको इससे माप कर भी दिखा देती हूँ। सिर्फ चार चम्मच है ये, ये देखिए चार चम्मच घी है ये। अगर आपके पास कप नहीं है तो आप चम्मच से माप लीजिए। तो यहाँ मैंने घी ले लिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर मैंने आइस लिए, यानी कि आइस के क्यूब लिए हैं, बर्फ़ ली है। ये देखिए पाँच से छः टुकड़े बर्फ़ के लिए हैं। अब क्या करेंगे, अच्छे से इसे फेंटेंगे। घी को हमें एकदम क्रीमी सा बनाना है। ये देखिए एकदम हलवाई जैसे बनाना सिखा रही हूँ मैं आपको, हलवाई इसी तरह से बनाते हैं। देखिए जो भी घी में दाना होता है ना वो ख़त्म हो जाता है और एकदम एक क्रीम की तरह तैयार हो जाता है। ये देखिए बर्फ़ से, और ज़्यादा समय नहीं लगता है, दो से तीन मिनट में ही तैयार हो जाता है। देखिए किस तरह से क्रीम की तरह बनकर तैयार हो गया है और बिल्कुल भी दाने नहीं है इसमें। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है घी हमारा। अब हम क्या करेंगे, जो बर्फ़ के टुकड़े हैं उन्हें निकाल देंगे क्योंकि घी तैयार हो चुका है। ये देखिए तो सारे बर्फ़ के टुकड़े निकाल देती हूँ मैं। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ मैदा। तो यहाँ मैंने एक कप भरकर मैदा ली है। देखिए अगर आप इसे ग्राम से नापेंगे तो 200 ग्राम हमारी मैदा होगी। तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिलाएंगे, एक साथ नहीं डालना है आपको, थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा मैदा और अच्छे से मिक्स करिएगा। तो दो से तीन चम्मच इस तरह से डालिए और फिर इसमें घी में मिला दीजिए इसे। ये देखिए तो चलिए मैं यहाँ पर अब सारी मैदा इसमें ऐड कर देती हूँ।
बची हुई मैदा थी वो सारी मैंने इसमें डाल दी। देखिए किस तरह से ये तैयार हो गया। अब आपको क्या करना है, इसे अलग अलग करना है, अच्छे से इस तरह से मसलना है इसे। ये देखिए इस तरह को अलग अलग कर लीजिए इस तरह आप इसे। ये देखिए बढ़िया से ये तैयार हो गया है। दोनों हाथों से मसल लीजिए इस तरह से आप इसे। अब यहाँ पर देखिए मैंने आधा कप दूध लिया है और दूध भी हमें ठंडा लेना है। जो भी पानी, दूध, जो भी चीज़ें आपको इस्तेमाल करनी है सब ठंडी होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर एक कप ठंडा पानी लिया है, तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालेंगे और इसका अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। और एक साथ पानी मत, बिल्कुल मत डालिएगा, वरना क्या होगा, लम्स हो जाएंगे तो आपसे बनेगा नहीं। तो इसलिए आप थोड़ा थोड़ा पानी डालिएगा इसमें और अच्छे से इसे मसलिए। देखिए जिस तरह से मैं हाथों से इसे रगड़ रही हूँ और चार से पाँच मिनट लगती है, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, लेकिन ghevar आपके एकदम हलवाई जैसे बनेंगे। ये देखिए मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, हथेलियों से इस तरह से मसलिए, सारे लम्स ख़त्म हो जाएंगे। यहाँ देखिए, और थोड़ा थोड़ा पानी आपको ज़रूरत लगे तो डालते जाइए। पानी का रेशियो मैं आपको बाद में बताऊंगी कितना पानी इसमें लग जाता है। ये देखिए अब थोड़े से लम्स इसमें बचे हैं। देखिए अब हमें डालना है एक चम्मच बेसन। ये हलवाई लोग भी डालते हैं और इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट भी आता है और एक बढ़िया सी बाइंडिंग मिल जाती है हमारे ghevar को। अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। बैटर देखिए आप, अभी ये ठीक है, हमें पानी थोड़ा और डालना होगा इसमें, तो मैं थोड़ा थोड़ा पानी ले रही हूँ। और पानी एकदम ठंडा है, फ्रिज का पानी लिया है मैंने, देखिए ध्यान रखिएगा, पानी आपको बिल्कुल ठंडा लेना है। अब यहाँ देखिए मैं आपको चम्मच से उठाकर दिखाती हूँ। ये देखिए इसमें थोड़े थोड़े लम्स हैं अभी, पर हमें इसे छानना होगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक स्टेनर लिए यानी कि छलनी, और नीचे बर्तन लगाया है और इसमें डाल देते हैं इसे। ये देखिए थोड़े थोड़े दाने हैं इसमें, देखिए ये जो गुठलियाँ से आपको दिख रही है ना, ये छानने से ख़त्म हो जाएगी। तो थोड़ा थोड़ा सा पानी इसमें डाल देती हूँ और अच्छे से इसे घोल लेते हैं। चम्मच से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी में और डाल देती हूँ। ये देखिए, तो यहाँ देखिए सारे लम्स इसके ख़त्म हो गए हैं, बढ़िया सा बैटर तैयार हो गया हमारा देखिए। और इसे बनाने में आपको लग जाएंगे तीन कप पानी के। ये देखिए बैटर अच्छे से तैयार हो चुका है। तो चलिए मैं बता देती हूँ आपको किस तरह से पता करें। इस तरह चम्मच के पीछे लीजिए और एक लाइन खींचिए, लाइन दोनों मिल नहीं रही है तो इसका मतलब आपका बैटर बढ़िया है। देखिए दोबारा से बता देती हूँ, ये देखिए बिल्कुल भी लाइन्स नहीं मिल रही है तो आपका बैटर बिल्कुल अच्छा है। अब यहाँ गैस पर मैंने तेल रखा है और तेल को अच्छा गर्म करना है। और देखिए मैंने फुल नहीं भरा है तेल को, आधे से थोड़ा कम रखा है। और बैटर को मैंने फ्रिज में रख दिया था, तेल गर्म होने के बाद ही बाहर निकाला है। और आप चाहे तो इसके नीचे आइस लगा सकते हैं किसी बर्तन में डालकर। मेरा बैटर ठंडा है तो यहाँ देखिए तेल अच्छा गर्म हो चुका है और तेल गर्म होने के बाद थोड़ा थोड़ा बैटर आपको इसमें डालना है।
तेल अच्छा गर्म होना चाहिए और बैटर आपका ठंडा होना चाहिए, ध्यान रखिएगा ये दोनों बातें। और थोड़ा थोड़ा बैटर ही आपको इसमें डालना है, आधा आधा चम्मच डाल रही हूँ देखिए मैं। और गैस की फ्लेम आपको फुल रखनी है। गैस की फ्लेम का इस तरह ध्यान रखिएगा कि आपका जितना बड़ा बर्तन है ना, बर्तन के नीचे नीचे उसकी फ्लेम आनी चाहिए, बाहर नहीं निकलनी चाहिए, पर बर्तन के नीचे नीचे होनी चाहिए। तो यहाँ देखिए मैं थोड़ा थोड़ा बैटर इसमें डाल रही हूँ। और अभी आपको बीच में होल नहीं करना है, बीच में नाइफ़ नहीं लगाना है, थोड़ा सा इसे पक जाने देना है। उसके बाद में हम इसे नाइफ़ से बीच में थोड़ा सा होल बनाएंगे ताकि हम जब बैटर डालें तो ये अच्छे से, ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए बीच में अच्छे से होल है इसमें। और थोड़ा थोड़ा बैटर ही डालना है, दस से बारह बार आपको डालना पड़ेगा इसमें बैटर। ये देखिए बहुत इजी है ghevar बनाना, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। यहाँ देखिए, आप देखिए नाइफ़ लीजिए और आप बीच से थोड़ा थोड़ा इसे साइड में कर दीजिए, ये देखिए, ताकि हमारा जो ये होल है ये बना रहे, ताकि हम बैटर डालें तो हमें जगह मिल सके डालने की। यहाँ देखिए, और बैटर डालने के लिए आप सॉस बोतल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा से इसी तरह से बनाती हूँ। आप या फिर सॉस बोतल ना हो तो आप सादा बोतल लेकर उसमें छेद कर लीजिए, उससे भी आप बना सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ, इसलिए मैंने चम्मच का ही इस्तेमाल किया है। यहाँ देखिए बीच में डालिएगा, सेंटर में, यानी कि जहाँ पर आपको होल दिख रहा है बस इसी में बैटर को डालना है आपको। और नाइफ़ से अगर आपको लगे कि बिल्कुल छेद बंद हो रहा है ये, तो आप नाइफ़ से इस तरह से थोड़ा-थोड़ा बैटर साइड में कर दीजिए और बीच में बैटर डालते रहिए। ये देखिए जिस तरह से मैं कर रही हूँ वीडियो में आप देख रहे हैं। और यहाँ पर देखिए हमारा ghevar जो है बनने वाला है। देखिए थोड़ा सा बैटर मैं इसमें और डाल देती हूँ। ये देखिए अब यहाँ देखिए ghevar को आपको थोड़ा सा नीचे दबा देना है ताकि अच्छे से ही तेल में और अच्छे से ऊपर से भी पक जाए। यहाँ देखिए हमारा ghevar अच्छे से पक चुका है देखिए, और तैयार भी हो गया है। ghevar देख लीजिए आप कितना गजब लग रहा है। ये देखिए इसकी जाली देखिए आप कितनी गजब लग रही है। तो इसे क्या करेंगे, एक छन्नी पर निकाल देंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल है ना वो निकल जाएगा। देखिए मैंने छन्नी पर रख दिया है इसे, ऑयल नीचे आ जाएगा। और यहाँ पर देखिए ऑयल अच्छे से निकल चुका है। और ghevar देख लीजिए आप। अब यहाँ देखिए यहाँ पे मैंने छन्नी ली है और नीचे एक स्टैंड लगाया है, ये देखिए, ताकि जब हम इस पर चाशनी डालेंगे तो नीचे निकल जाएगी। ये देखिए इस तरह का स्टैंड लगाया और छेद वाली प्लेट ही ली है। तो चलिए इसमें चाशनी डाल लेते हैं। और चाशनी को मैंने हल्का गुनगुना गर्म कर लिया है, बहुत ज़्यादा गर्म मत लीजिएगा।
ये देखिए, और रबड़ी को मैंने पहले से फ्रिज में रख दिया था। यहाँ दे, देखिए चाशनी नीचे आ गई है, एक्स्ट्रा चाशनी नीचे निकल कर आ जाएगी। और ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ghevar. आप इसे इसी तरह से भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए हम रबड़ी वाला ghevar बना रहे हैं, यानी कि malai ghevar बना रहे हैं। तो दूसरा ghevar मैं और बनाया है मैंने, वो भी इस पर रख देती हूँ और उस पर भी इसी तरह से चाशनी डाल देते हैं। ये देखिए, अब यहाँ देखिए रबड़ी हमारी अच्छे से ठंडी हो चुकी है क्योंकि मैंने इसे फ्रिज में रखा था और गाढ़ी भी हो चुकी है। देखिए कितनी गाढ़ी हो गई है। तो चलिए फटाफट से ghevar पर लगा लेते हैं, जल्दी से इसे तैयार कर लेते हैं। यहाँ देखिए, तो मैंने अच्छे से इस पर लगा दी है रबड़ी यानी कि मलाई, और इस पर डालेंगे थोड़ी सी पिस्ता और थोड़े से कटे हुए बादाम, और हमारा rabdi ghevar बनकर तैयार है। और आपको मेरी रेसिपी कैसे लगती है ये कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और इन त्यौहार पर आप इसे ज़रूर बनाइएगा, तीज, सिंजारे या फिर रक्षाबंधन, जब भी चाहे बना सकते हैं आप इसे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।